नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, यदि आप भी सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था किसी भी एक pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आपके बैंक खाते में भी सरकार द्वारा pension किस्त समय समय से ट्रांसफ़र की जाती है, लेकिन पिछले कुछ महीनों से जो आपकी pension है वह आपके बैंक खाते में नहीं पहुंच पाई है। आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों सैंतालीस लाख छः हज़ार ऐसे pension लाभार्थी रह रहे हैं जिनको अभी तक pension का लाभ प्राप्त नहीं हुआ है। अब उन्हें 1 सितंबर 2022 से तीन तीन हज़ार रुपये की जो pension किस्त है वह मिलना प्रारंभ हो रही है। लेकिन दोस्तों इसी बीच कुछ ऐसे pension धारक हैं सैंतालीस लाख छः हज़ार pension लाभार्थियों में से जिनके बैंक खाते में सरकार द्वारा pension की कोई भी किस्त ट्रांसफ़र नहीं की जाएगी। अब सरकार द्वारा 1 सितंबर 2022 से जो pension ट्रांसफ़र की जाएगी वह किन pension धारक को लाभ दिया जाएगा और किन को नहीं दिया जाएगा, ये संपूर्ण जानकारी आज आप इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको pension से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी दे देते हैं। समाज कल्याण विभाग की तरफ से एक बड़ा अपडेट जारी किया गया है। इस खबर में बताया गया है कि जिनको अभी तक pension का लाभ प्राप्त नहीं हुआ है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के अंतर्गत उन्हें कब तक pension का लाभ दिया जा सकेगा। प्रदेश सरकार में दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था कुल कितने pension धारक हैं, जैसे कि आप समझिएगा। दिव्यांगजन विभाग के संयुक्त निर्देशक ने बताया कि प्रदेश में 11 लाख दिव्यांगजनों को pension दी जाती है। इस तरह से करीब तेरह हजार कुष्ठ रोगियों को भी सरकार की तरफ से pension का लाभ दिया जाता है। प्रदेश सरकार ने समाज कल्याण व दिव्यांगजन कल्याण को सोलह हजार सात सौ करोड़ रुपए का बजट प्रावधान किया है। समाज कल्याण विभाग के उप निदेशक ने बताया कि उनके विभाग से करीब छप्पन लाख वृद्धजनों को और उनतीस लाख विधवा महिलाओं को pension दी जाती है। लेकिन इस बार पूरे प्रदेश में जिलेवार pension ट्रांसफ़र की जा रही है, क्योंकि यह निर्देश दिए गए थे कि जो pension धारक ई के वाई सी पूरा करा लेता है, जिनके ज़िले में pension का जो ई के वाई सी कराने की प्रक्रिया है वह सबसे पहले समाप्त हो जाती है, उनके ज़िले में pension को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। लिस्ट तैयार की गई है, जिलेवार pension ट्रांसफ़र की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी पूरे प्रदेश में pension को ट्रांसफ़र नहीं किया गया है। अभी भी कुछ ज़िले ऐसे रह रहे हैं जिनमें pension ट्रांसफ़र करना बाकी है। जैसे कि हमने आपको अभी अभी बताया, छप्पन लाख वृद्धजन pension धारक हैं, जिनमें से उनतीस लाख पेंशन धारकों को pension अभी तक नहीं मिल पाई है। उनतीस लाख विधवा महिलाएं टोटल यानी कि प्रदेश में विधवा महिलाएं हैं जिनको सरकार की तरफ से pension दी जाती है और जिनमें अभी भी अठारह लाख विधवा महिलाएं ऐसी हैं जिनको pension का लाभ नहीं मिल पाया है, अभी उनको लाभ मिलना बाकी है। बात करते हैं तेरह हज़ार कुष्ठ रोग से पीड़ित पेंशन धारक हैं, इनमें से भी सभी को pension का लाभ नहीं मिल पाया है। इसमें से छः हज़ार पेंशन धारक ऐसे रह रहे हैं जिनको pension नहीं मिल पाई है। यानी कि कुल मिलाकर पूरे प्रदेश में छप्पन लाख छः माफ़ कीजिएगा दोस्तों, सैंतालीस लाख छः हज़ार पेंशन धारक रह रहे हैं जिनको pension का लाभ नहीं मिल पाया है। जो अभी आपको पेंशन धारकों का आंकड़ा बताया गया है कि यह पेंशन धारक रह रहे हैं, इनको भी pension का लाभ नहीं मिल पाया है। इनमें से कुछ ऐसे पेंशन धारक भी हैं जिनका ई के वाई सी का कार्य अभी भी पूरा नहीं है, बैंक खाते का सत्यापन भी नहीं पूरा कराया है और लाखों की संख्या में ये ऐसे पेंशन धारक मौजूद हैं जिन्होंने आवेदन फार्म में यानी कि अपना pension का जो आवेदन फार्म है उनसे जो गलतियां हो रही है उनके नाम में, स्पेलिंग्स में, मात्राओं में और आवेदन फार्म में जो बैंक विवरण होता है एक कॉलम, उसमें आईएफएससी कोड क्या उनका सही है, बैंक अकाउंट नंबर क्या वैसे ही है, उन्होंने ये जानकारी चेक नहीं की है और दोस्तों सुधार भी नहीं किया है। ये समाज कल्याण का कहना है। जब तक आप ये सुधार नहीं करेंगे तो आपको pension का लाभ नहीं दिया जाएगा। जो हमने आपको अभी कारण बताए हैं, इन सभी कारणों की वजह से कई लाख पेंशन धारकों को जो pension है, जो लाभ है, वह नहीं मिल पाएगा। उनके बैंक खाते में pension की तीन तीन हज़ार रुपये की जो किस्त है वह ट्रांसफ़र नहीं की जा सकेगी। जिन पेंशन धारकों ने अपना ई के वाई सी, बैंक खाते का सत्यापन और जिन पेंशन धारक के आवेदन फार्म में गलतियां हो रही थी, जो कि हमने आपको ऊपर गलतियां बताई है, यदि उन्होंने अपनी गलतियां सही करा ली है, यदि उन्होंने अपनी सभी गलतियां सुधार ली है, अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर ली है और आवेदन फार्म में दोस्तों दोबारा से री अप्लाई कर दिया है अपने आवेदन फार्म को, तो इसके बाद समाज कल्याण विभाग अधिकारियों द्वारा पेंशन धारकों के फार्म की जांच की जाएगी। यदि जांच होने पर सब कुछ सही पाया जाता है, कोई भी गलती नहीं पाई जाती है, तो ऐसे पेंशन धारकों के बैंक खाते में 101% pension के तीन तीन हज़ार रुपये की जो किस्त है बैंक खातों में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। माफ़ कीजिएगा दोस्तों, जिन पेंशन धारक को इस महीने pension नहीं मिल पाई उन्हें 1 सितंबर 2022 से pension मिलना प्रारंभ हो सकेगी। मीडिया रिपोर्ट्स और सोशल मीडिया के माध्यम से मिली जानकारी हमने आप तक साझा की है। ये सभी जानकारी हमने आपको दी है कि आपको कब तक pension मिलना प्रारंभ हो सकती है। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए।
लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें, ताकि जो अन्य पेंशन धारक हैं उन्हें भी जानकारी प्राप्त हो सके और वह भी अपने आवेदन फॉर्म में संशोधन करा सके, करेक्शन करा सके और वह भी पेंशन का लाभ प्राप्त कर सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।